Hey guys welcome back. चलिए इस ड्रामे का नेक्स्ट पार्ट स्टार्ट करते हैं। गाइस लास्ट पार्ट में हमने देखा था सॉन्ग कॉल करता है मे के पास और उसे मिलने के लिए बुलाता है। तो हम देखते हैं मे उससे मिलने के लिए जाती है। यहाँ पर मे उसे देखकर कहने लगती है, क्या तुम ठीक हो? मुझे तुम कुछ परेशान लग रहे हो। क्या तुम वीएफएन की न्यूज़ की वजह से परेशान हो? सॉन्ग यहाँ पर उससे पूछता है, तुम बताओ तुम कैसी हो? काफ़ी लंबे टाइम से हम दोनों के बीच में बातचीत नहीं हुई है। यहाँ पर उसे कहने लगती है, मैं तुम तो जानते ही हो मैंने किस तरीके से पैक और फॉब को हैंडल किया है। मेरी लाइफ में बहुत कुछ चल रहा था, सो इसलिए मुझे टाइम नहीं मिला तुमसे कांटेक्ट करने का। तो यहाँ पर उससे कहने लगता है सॉन्ग, और इस बार तुमने मेरी हेल्प नहीं ली बल्कि हेल्प ली थी फ़क की। तो यहाँ पर मैं कहती है, हाँ मैंने इस बार फ़क की हेल्प ली थी क्योंकि मेरी वजह से तुम्हारी लाइफ में ऑलरेडी बहुत ज़्यादा ट्रबल हो चुका है और तुम तो जानते ही हो कि मेरे और वाइफन के बीच में फ़ाइट हुई थी। उसे ऐसा लगता है कि हमारे बीच कुछ चल रहा है और मैंने तो ऐसी रूमर्स भी सुनी है कि अब वेफन किसी बिजनेसमैन को डेट कर रही है। मुझे तो लगता है उसी ने इस न्यूज़ को लीक किया है क्योंकि वो दुनिया को दिखाना चाहती है कि मैंने तुम्हें उससे छीन लिया है, पर मुझे नहीं लगता कि इसमें कोई सच्चाई है। अब वो यहाँ पर सॉन्ग से पूछने लगती है कि ये न्यूज़ फेक है ना कि वेफन किसी बिजनेसमैन को डेट कर रही है। सॉन्ग यहाँ पर मे से कहने लगता है, मैं तुम्हें हमारी मुलाकात याद है? मेरी मुलाकात तुमसे वेफन से पहले हुई थी और उस समय मैंने तुमसे कहा था कि मैं तुम्हारी लाइफ में आना चाहता हूँ, एक दोस्त और एक ब्रदर की तरह नहीं बल्कि एक पार्टनर की तरह। तो उस समय तुमने मुझसे कहा था कि तुम मेरे साथ वो वाली फीलिंग्स फील नहीं करती हो अभी और तुम्हें कुछ समय चाहिए मुझे जानने के लिए। और उसके बाद मेरी मुलाकात हो गई थी वेफन से। तो उसके बाद तुमने मुझसे कह दिया था कि अब तुम मुझे और ज़्यादा जाना नहीं चाहती क्योंकि तुम्हें पता था कि मेरी लाइफ में वेफन आ चुकी है। तो यहाँ पे मैं उससे कहने लगती है, हाँ मुझे सब कुछ अच्छे से याद है सॉन्ग, लेकिन अब तुम इन बातों के बारे में क्यों डिस्कस कर रहे हो? तो यहाँ पर उसे सॉन्ग कहने लगता है कि मैं वेफन के डैड से मिला था और मैंने उनसे कहा है कि मैं उनके शेयर्स उन्हें वापस करना चाहता हूँ। ये सुन के यहाँ पे थोड़ा हैरान होती है मैं और कहने लगती है, पर तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? क्या सच में किसी को डेट कर रही है वेफन? यहाँ पर कहने लगता है सॉन्ग, शायद हाँ, लेकिन फिर मैंने इसके बारे में काफ़ी अच्छे से सोचा और मैंने ये सोचा क्या मैं सच में अभी भी वीएफएन को उसी तरीके से प्यार करता हूँ या फिर नहीं। सो अब मुझे समझ में आया है कि मैं वीएफएन का सिर्फ ध्यान रखता हूँ, उसकी केयर करता हूँ, लेकिन उससे अब प्यार नहीं करता। यहाँ पर ये सुन के हैरान हो रही होती है मैं। यहाँ पर उससे आगे कहने लगता है सॉन्ग, इसलिए मैंने डिसाइड किया है कि मैं उसके डैड को उसके सारे शेयर्स वापस कर दूँगा। यहाँ पर मैं उसे कहने लगती है, इसका मतलब ये है कि तुम वीएफएन से ब्रेकअप कर रहे हो? तो सॉन्ग कहता है, मैं इसे ब्रेकअप नहीं कह सकता क्योंकि मुझसे पहले वेफन ही मुझसे ब्रेकअप कर चुकी है, मुझे ऐसा लगता है। बस हाँ मैं ये कह सकता हूँ कि अब मैंने वेफन से दूर जाने का डिसीज़न ले लिया है। यहाँ पर मैं गंभीर होकर उसकी ये सारी बातें सुन रही होती है। सॉन्ग उसे आगे कहने लगता है, मैं क्या अब तुम मुझे एक चांस दे सकती हो?
मैं तुम्हारा ब्रदर और फ्रेंड बन के नहीं रहना चाहता, तुम्हारा लाइफ पार्टनर बनना चाहता हूँ। क्या तुम मुझे एक चांस दे सकती हो? यहाँ पे जब वो इससे ऐसे पूछता है तो मैं सिर्फ उसे चुपचाप खामोश होकर देखती रहती है। दूसरी तरफ मे की मॉम को दिखाया जाता है जो मे के डोर को लॉक कर रही होती है और कहती है, मे मैं जानती हूँ तुम घर वापस आ गई हो, मुझे तुमसे बात करनी है, बताओ मुझे कल तुम फक के साथ कहाँ पर गई थी? अंदर से कोई आवाज़ नहीं आती तो उसकी मॉम कहती है, मैं रूम के अंदर आ रही हूँ। हम देखते हैं वो रूम के अंदर एंट्री कर लेती है। वहाँ पे मे तो होती नहीं है, लेकिन उन्हें मिल जाती है वो रेनबो टेल वाली बुक। वो उसे देखती है और काफ़ी हैरान हो जाती है और उन्हें याद आता है ये तो वही बुक है जो कि पार्क देने के लिए आया था मे को और उन्होंने फेंक दी थी और पार्क को वहाँ से जाने के लिए बोला था। यहाँ पर वो अच्छे से इस बात को याद करती है और कहने लगती है, जहाँ तक मुझे याद है मैंने तो इस बुक को फेंक दिया था, तो ये बुक यहाँ पे कैसे आ सकती है? क्या मे के पास और भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं? ये यहाँ पे वो सोचने लगती है। दूसरी तरफ हम देखते हैं मे जा रही होती है तो उसे रुकता है सॉन्ग और फिर से उससे एक चांस माँगता है। तो यहाँ पर उसे कहने लगती है मे कि तुम्हें मुझसे कोई चांस मांगने की ज़रूरत नहीं है सॉन्ग, क्योंकि तुमने भी मेरे लिए कभी वो फील नहीं किया था स्टार्टिंग से ही। अगर तुमने कभी ऐसी वैसी फीलिंग मेरे लिए रखी होती तो तुम इसके बीच में कभी भी वेफन को लेके नहीं आते। यहाँ पर कहने लगता है उससे सॉन्ग, इसका मतलब ये है कि अब वेफन मेरी लाइफ से जा चुकी है, उसके बाद भी तुम्हारा और मेरा रिश्ता चेंज नहीं हो सकता, ब्रदर और फ्रेंड से हम दोनों आगे नहीं बढ़ सकते। मैं यहाँ पर उससे कहती है कि मैंने तुम्हारे लिए कभी भी ऐसी वैसी फीलिंग्स नहीं रखी है, अगर मेरे दिल में तुम्हारे लिए कोई फीलिंग्स होती तो मैं तुम्हें वेफन के साथ नहीं जाने देती। यहाँ पर हम देखते हैं उसे चुपचाप देखता रहता है सॉन्ग। तभी दिखाया जाता है मे के पास फक का मैसेज आता है तो उस मैसेज को देख के थोड़ा मे के फेस पे स्माइल आती है। सॉन्ग उसे देख रहा होता है और उसके बाद कहने लगता है मे से, तुम्हें याद है जब फर्स्ट टाइम तुमने मेरी फीलिंग्स को रिजेक्ट किया था और मुझे एक्सेप्ट करने से मना कर दिया था, क्योंकि तुम उस समय पार्क को लेकर अपनी लाइफ में आगे नहीं बढ़ पा रही थी और उससे ही प्यार करती थी। सो मैंने उस समय तुम्हें समझाने की बहुत कोशिश की थी कि पार्क और तुम्हारा जो प्यार था वो टीनेजर वाला प्यार था और लाइफ में हर चीज़ आगे बढ़ती है, स्टार्टिंग होती है तो एंडिंग भी होती है, लेकिन उस एंडिंग के बाद एक नई स्टार्टिंग भी होती है और एक प्यार ही ऐसी चीज़ है जो टूटे हुए दिल को फिर से जोड़ सकता है। तो यहाँ पर मैं उससे कहती है, हाँ मुझे अच्छे से याद है कि तुमने कहा था कि मैं पार्क को चाहे कितना ही मिस क्यों ना कर लूँ, फिर भी मेरे पास ऑप्शन है कि मैं उसे भुला कर आगे बढ़ सकती हूँ, बट वो मेरी चॉइस थी कि मैं उसे कभी भुला नहीं पाई। यहाँ पर उसे कहने लगता है सॉन्ग, पर नहीं, मुझे अब ऐसा लगता है कि तुम उसे भुला चुकी हो और कोई है जो उसकी जगह तुम्हारी लाइफ में आ चुका है। तो यहाँ पर उसे कहने लगती है मैं, ऐसा कोई नहीं है जो पार्क की जगह मेरी लाइफ में ले सकता है और मैं उसे कभी नहीं भुला सकती। तो यहाँ पर सॉन्ग उससे कहने लगता है, लेकिन अब तुम कुछ डिफरेंट लग रही हो। मैं यहाँ पे पूछने लगती है, डिफरेंट कैसा डिफरेंस नज़र आ रहा है तुम्हें मुझमें? तो यहाँ पर उससे सॉन्ग कहता है, पहले जो तुम्हारी दुनिया थी ना, जो तुम्हारा स्काई था, एक तरीके से उसका जो कलर था वो काफ़ी ग्रे था, वहाँ पे सिर्फ अंधकार अंधकार था। लेकिन आज जो मैं देख रहा हूँ तुम्हें, मुझे लगता है कि तुम्हारा स्काई उसका कलर बदल चुका है। यहाँ पर मैं कहने लगती है तो कैसा नज़र आ रहा है अब तुम्हें मेरा स्काई? तो यहाँ पर उसे कहता है सॉन्ग, ये तो तुम ही जानती हो क्योंकि तुम्हें पता है कि तुम्हारी लाइफ में क्या डिफरेंस है। यहाँ पर जो होती है मैं उसकी ये बात सुन के थोड़ा सा स्माइल कर देती है। मैं उसे कहते कि मुझे नहीं पता है कि मेरे स्काई का क्या कलर हो गया है, बट मुझे ये पता है कि वो चेंज हो गया है और मैं इससे ज़्यादा कुछ उम्मीद नहीं करना चाहती हूँ। अब मैं हंस रही हूँ और खुश हूँ, यही चाहती हूँ मैं अब अपनी लाइफ में। अब वो वहाँ पर ये सब कुछ बोल के चली जाती है और सॉन्ग उसे देखता रहता है। उसके बाद हम मे की मॉम को देखते हैं मे के रूम में। यहाँ पर वो उसके रूम में कुछ ढूँढने की कोशिश कर रही होती है तो उन्हें एक बॉक्स मिलता है और उसमें सारी चीज़ें पार्क से रिलेटेड होती है। तो ये देख के मे की मॉम कहने लगती है, मैंने तो इन चीज़ों को जला दिया था लेकिन फिर भी मैंने इन्हें आज तक अपने पास रखा है। यहाँ पे वो कहने लगती है कि मुझे इन सब चीज़ों को फिर से जलाना होगा, कहीं ऐसा ना हो कि फक को पार्क के बारे में पता चल जाए। और वो उसके रूम से वो सारा सामान लेके चली जाती है। जब मैं वहाँ से बाहर निकलती है तो वो बात करने लगती है फ़ोन पे फक से कि मैं अब बस घर वापस जाने वाली हूँ। तभी हम देखते हैं गार्ड आ जाता है उसके सामने और कहने लगता है कि मिस्टर फक ने कहा है कि मैं आपको रिसीव कर लूँ। तो यहाँ पर मैं फ़ोन पे कहने लगती है फक से कि अभी भी तुम्हारे लोग मुझे फॉलो कर रहे हैं। तभी हम देखते हैं वहाँ पे फक भी आ जाता है सामने से और मैं से कहने लगता है मैं तुम्हें लेके थोड़ा वरीड था फॉब की वजह से कि कहीं फॉब तुम्हें कुछ कर ना दे, बट मैं तो ये भूल ही गया कि सॉन्ग है तुम्हारा ख्याल रखने के लिए, और वैसे भी अब तो सॉन्ग बिल्कुल सिंगल हो चुका है तो अब तो वो तुम्हारा बहुत अच्छे से ख्याल रख सकता है। यहाँ पर आगे उससे कहने लगता है फक, मैंने सही कहा ना?